इस फिल्म को हमने एक शिक्षा माफिया के उपर बनाये है जो आज सरकारी स्कूल और प्राइबेट स्कूल में जो कमपटिशन है और शायद आप भी हमको लगता है आप लोग भी सरकारी स्कूल से पढ़े होंगे पहले लेकिन अभी ये सिक्षा माफिया जो है इस कदर से एक बड़ेन जो कभी सरकारी स्कूल में हुआ करता था और अभी भी नहीं है लेकिन अभी हर आदमी गार्जियन जो बचो का है वो सोचता ही भाई मैं सिधा बड़ेगी स्कूल या प्राइबडी स्कूल में बच्चों का अडमिशन करा हूँ उनके पास फैसलेटी नहीं होने क पड़ती है गौवर्मेंट हमारी बहुत सारी फैसलिटी दे रही है हमारे प्रधानमंत्री जी का काफी सारा योजना इस पर चल रहा है तो यह सबजेक्ट उसी से रिलेटेड है और इसमें अमरपाली जी का बहुत अच्छा कारेक्टर है जीन होने सरकारी स्कूल के लिए इस पिक्चर में और बच्चो को फ्यूचर के लिए अपना बहुत बड़ा जॉब छोड़ करके सरकारी स्कूल के बच्चो को पढ़ाती हैं लेकिन दिने सी की मुझे लगता है कि यह पहली पिक्चर होगी जिसमें उन्होंने एक नेगेटिव कारेक्टर किया है और लेकिन बहुत आदर्श करेक्टर जो आगे चल करके ऐसे लोगों के लिए जो सिख्चा माफिया बन करके और जो समाज के लिए एक अभिशाप है वो लोग लेक बहुत बड़ा मैसेंजर बनते हैं और लास्ट में सब को बताते हैं कि भाई नहीं हमारे जो गरीब बच्चे हैं हमा गवर्मिंट्स बहुत एड्स भीशती है सरकारी स्कूलों को जिला परीशती स्कूलों को लेकिन जो माफिया है या तो वो अपने प्राइवेट स्कूल कॉलिजे से जुड़े हुए हैं उन्होंने इसको एक धंदा बना दिया है सिक्षा को बेचना गवर्मिंट स्कूल तक प्रोपर फैसिलिटी और प्रोपर एजुकेशन ना पहुचानने देना ताकि जो भी स्टूडेंट्स है वो उनको मिले उसको हाइलाइट किया इस पिक्षर में दिनेज जी ने ने नेगेटिव करेक्टर जरूर किया है लेकिन उन्होंने भी अपने करेक्टर के तुरू अ प्रोपर फैसे के लिए बच्चों का भीष्ची से खिलवाड कर रहे हैं वो नहीं होनी चाहिए और इस तरह फिर वो पूरा चेंज करते हैं इस स्कूल को गवर्मेंटी स्कूल को वापस से डवलप करते हैं बच्चों को फिर अच्छी सिक्षा मिलती है यह अगर पूरे देश में हो जाए तो हमारा जो सिक्षा का वियान वह पूरा हो सकता है यही एक संदेश इस पिक्षा में नमस्कार पहले तो आप सब भी मेडिया करमियों को साथियों को परणाम करना चाहूंगा मैं संजे महानन इस फिल्म का ए एक इसका हिस्सा हो और जैसे हमारे निर्देश शेक महोदे ने आपको सब कुछ बताई दिया है हमारे निर्माता जी नहीं बता दिया है कि किस विशय पे फिल्म बनी है और कास्टिंग के बारे में भी डिटेल में बात की जाने चाहिए कि दिनेज जी है दिनेज जी है आम जो इस फिल्म के निर्देशक है, बहुत एक स्थोशल इशू पे एक सब्जेक्ट उठाया है और उस पे तानावाना बुना है कि कॉमेडी भी हो, मसाला भी हो, इमोशनल भी हो, ड्रामा भी हो और उसके साथ साथ एक मैसेज हो, तो उमीद है कि एक सोशल इशू के साथ हम जाए है, उसमें लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। लोगो हम ने होड़ो की हम लोगो हिरिलिप करेंगे और शायद अगर हम लोगो का दो आशुत्र आशुट तो हम लोगो जरूर करेंगे आज का समय आगया है कि हर तरह के लोग जाते हैं फिल्म देखने के लिए और एक सिर्फ सोचल सबजट Nova पर हम पिचर अगर बनाते हैं तो लोग उसमें इंटरेटेंड नहीं कर पाते हैं तो हमने कुछ इस तरह से इसको कॉमर्शेल भी बनाया है पिक्चर को, लैबिश लोकेशन, लैबिश मतलब पिक्चराइजेशन, और लैबिश जो कैमरा, जो लेटिस्ट कैमरा है, लेटिस्ट टेकनोलोजी है, मैंने इसका जो फाइट है, जो पचास-पचास फाइटर, से मारते हैं, वो भी गारते हैं, सब्जक्त बढ़ा अलग तरह का है, लेकिन ने शीजे में बतारे हो, तब लोगो बढ़ा तो लग रहा होगा, लेकिन हर तरह का मसाला हो इस पिक्चर में डाला है, दो 2000 डांसर्स हैं, जो हिमालय के वादियों में हमने पिक्चराइस किया ह तो मुझे लगता है कि मैंने कोशिश किया है मैं तो नहीं बनूगा कि हमने बहुत बड़ी पिक्चर बनाई है लेकिन मुझे लगता है कि अभी जो भोचपूरी इंडस्ट्री की जो हालत है तो इस पिक्चर से शायद कुछ मतलब आउडियंस हमारे हौल तक पहुंचे और लोगों को लगे कि नई भोचपूरी भी सापसुत्री बनती है इसके पहले हुली मैंने अपना रिलीज किया था और उसके पहले मैंने दुर्गा रिलीज की थी हुली में तो काफी अच्छी गई थी फिल्म और दामनी युगर अभी हमारा बहुत शुकर पर हिट रहा है तो मैरे हमेशा एक तरह से समाज के लिए एक मैसेज स्टोरी ही बनाया है और इसमें हर तरह का मसाला डालाएगी हर तबकी के लोगों को मनुर्गान हो सर, संगीत किस तरह का आइटम सोंग से है या सिचुशन सोंग से है देखे, मैं इसमें वस तरह की मेरी सुरू से मेरी यादत है मैं कभी वल्गर फिल्में नहीं बनाता हूँ मेरे फिल्मों में आइटम आइटम नहीं होता है मैं बहुत साब सुत्री नीड और की फिल्में बनाता हूँ, यहां तक कि मैं वो बॉडी में भी कुछ इस तरह का पार्ट को मैं शूट नहीं करता हूँ, जिसे परिवार के साथ बैठके देखने वाले लोग मुझ चिपा दे, मेरी पिक्चर काफी साब सुत्री है, चुकी मै जारखंड में किया है, जारखंड हमारे लिए बड़ा लखी रहा है, खुबसुरत लोकेशन है वहाँ पे, और बाकी बहुत सारा शूट में नेपाल में भी किया है, तो इंडिया और नेपाल दोनों जेगा हमने शूट किया है इसको, पुच्बों की इसपी क्या है आपकी मेहनत सफाल होगा हमारे निर्माता बैठे हुए हैं यहाँ पे, इन लोगों ने बहुत मेहनत किया है, उहाँ पर पहाड में जाके हम लोगों को खाना नहीं मिलता था, फिर भी हमारा एक इनका सोस था कि भाई एक अच्छी फिल्म बननी चाहिए, चुकि यह पहली पीक्च यादार पल होते हैं, कोई ऐसे यादार पल आप से एकरना चाहिए, देखिए, कहीं कहीं मुझे हम और दिनेश्री और अमरपाली जी शूट कर रहे थे, यह कैसे जगर प्रे जहाँ बारिश हो गई, और दिनेश्री का थोड़ा पैर भी सिलिप कर गया था, तो हमने बोला क अच्छा था, बाकी हमारे संजे भाई ने बताये, तो कि यह भी हमारे फिल्म के बहुत में आर्टिस्ट हैं, और यही वो सरकारी टीचर है, जो पैसा लेते हैं सरकार से और जाके बैंड बजा बजाते हैं, पार्ट टाइम में और क्लास में बच्चों का मतलब ध्यान नही जाए इन लोग साथ काम करके और सभी कोई कॉपरेट किया, मुझे ऐसा लगा ओदेश जी का कॉपरेशन, अमरपाली जी का कॉपरेशन, तो हम लोग इंजुआए करते थे, और तो बहुत कोई घटना हो थी तो बहुत मजा से हम लोग दूसर को कॉपरेट करते थे, इसका इसका प्रोमो हम लोग नेक्स्त वीक में लॉंज करेंगे, और आजसे हम लोग शुरू किया हैं, नेक्स्त वीक में हम लोग का प्रोमो भी आ जाएगा, उसके बाद माहारा टेलर भी आएगा. पुस्षा दिनेजी के आवाज में कितने गाने हैं? लगबग इसमें गाने ज्यादा नहीं है, छे गाने ही हमने डाला है, वो भी सब सेचुईशनल सॉंग है, चुकि हीरो हीरोईन का कोई इसमें बहुत जादा रोमान्स हमने दिखाया नहीं है, तो दिनेजी के ऊपर चार गाने हैं, और एक गाने हमारा थोड़ा सैड सॉंग है इस तरह से मतलब मिला के 6 गाने हैं. जैसे आम तोर पर होता है. क्योंकि सरकारी नौकरी करने वालों का मैडलेटी है कि जारे साइन कर देंगो तो ही हो जाएगा. दिरे देज चीजे बदलती गई है. तो साइन करता हूँ और साइन में बिजनर्श चल रहा है मेरा. साइनाई बजाने का अपना साटा का काम चल रहा है. तो वो करेक्टर है उस तरीके से हाथ से पैदा होता है. मेरी भी एक हिरोईन है. और मुझे भी दे दिया है इन्होंने एक हिरोईन. जाके मजाग मस्ति करिए और लोगों का मनरजन करिए. तो उसी तरीके से लोगों को बहुत हसाने और गुदगुदाने वाला उम्मीद है कि लोगों को और ये भी दिनेजी के तरह लास्ट में इस चीज़ को रिलाइस करते हैं. कि भाई मैं गौवर्मेंट जो पैसा मुझे देती है वो जितना पैसा देती है उसे ज़्यादा हमें सहयोग बच्चों को पढ़ाने के लिए या स्कूल के सहयोग के लिए करना चाहिए तो यह भी बाद में जाकर सुझाए बाद में वही है कि सोशल इसू पर है पढ़ाई लोग इस फिल्म को जब देखेंगे और जब बाहर निकलेंगा तो एक मैसेज लेके जाएंगे अपने कैसे रखा क्या संबंद है कहां जी देखिए संबंद कुछ ऐसा नहीं है टाइटल से हमारे सब्जेक्ट का कुछ हो लेना थे नहीं है लेकिन हमने थोड़ा सा टिपकल नाम इसलिए रखा कि लोगों के जबान पर चढ़ जाएंगे चुकि अभी है हम लोग भुछपुरिया ही है थोड़ा सा अब हमारे ओडियेंस है इसका बहुत हिंदी स्टाइल में नाम नहीं रखा जा सकता है क्योंकि हमारे दर्सक फिर कंफ्यूज हो जाएंगे इसलिए नाम भी टैन फिल्म से अलग नहीं है हम लोग जो रहो तो है ही लेकिन साथ में जो हीरो का हमारा किरदार है चैरेक्टर है उसका नाम करता है तो इसलिए अब क्योंकि हम अगर सोशे शुच इसू की फिल्म बना रहे हैं और वैसे नाम रख दे तो लोग एक कैटेगरी बना उसकी वज़े से ही दिनेश जी को जो नेगेटिव से पॉजिटिव कनवर्ट हुआ है वो बिकॉज ओफ इस लावर जो उनुका आमरपाली जी के प्रतिर लाव है एक तरह से वो नेगेटिव होते वे भी पूरे रोमियों बन गए थे उनके प्यार में और उस प्यार ने उनको बदला है और उस बदलने के बाद जो मैसेज गया है समाज में वो एजुकेशन के लिए गया है इतना मुस्किल हुआ नेगेटिव रोम जी को आपको नेगेटिव रोम की है मना नेगेटिव है आपने शायद फर्स्ट लूप में मेरे देखा होगा उनका हेर स्टाइल होगरा काफी मैंने चेंज किया हुआ है चुकि वो हमारे फिल्म में एक अनपड़ गमार का कैरेक्टर कर किये हुए है और नेगेटिव है तो मैं क्या समझा हूँ वो तो बहुत बड़े स्टार है और इसलिए दुनिया उनको सलाम करती है मैं भी सलाम करता हूँ उनको और वो कैरेक्टर में इस तरह से डूब गए और अभी तक पुरी फिल्म में वो डूबे हुए है अगर एक तरह से देखा जाए तो ये दिनेशी के लिए कंदे पर एक बहुत बड़ा बोज अमनों ने डाला है अमरपाली जी एक कंदे पर भी कि दोनों आदमी ने इस पिक्चर के हर सीन में हर पर्ट में हर डालॉक्स में हर कंपोजिशन में उन्होंने हमारा सहयोग किया और अगर कुछ इस तरह के डालॉक्स होता था जो मैं दिनेशी को कैसे दूब बोलने के लिए तो बोलते थे भाईया कौन से डालॉक्स है नेगेटिव है तो आप कैसे बोलेंगे तो उन्होंने बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम किया उन्होंने मैं आपको दूसरी बार मैं काम किया सेरेंदोस्तान के बाद में यह इतना कॉपरेट करने वाला आर्टिस शायद बहुत कम मेंगा